देखिए <clears throat> वेव Ray Optics, ऑप्टिक्स मतलब लाइट, लाइट के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए जैसा कि <clears throat> कुछ कहानियाँ, मतलब थोड़ी सी लाइट के बारे में कुछ कहानी, लाइट के बारे में हमेशा से एक, एक साइंटिस्ट की क्यूरियोसिटी रही है कि लाइट होती क्या है। तो सबसे पहले जैसा कि हर घटना को देखते हैं, किसने देखा, जैसा कि सब घटनाओं को सब एक ही साइंटिस्ट सबसे पहले देखता है, न्यूटन। देखिए लाइट क्या होती है, लाइट एक एनर्जी है जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करती है। अब एनर्जी के ट्रेवल करने के तरीके, तो एनर्जी का ट्रेवल करने का एक तो तरीका हमने देखा समुद्र में जो वेव्स आती हैं, अगर जो लोग समुद्र के किनारे गए हों तो बिल्कुल दीवार ऐसी पूरी वेव आती है और हमको हिट करती है आकर के, ठीक है, यानी कि उसके पास एनर्जी है क्योंकि उसके पास मास है और वेलोसिटी है। अगर आप एक पत्थर लीजिए और पत्थर कहीं पर तालाब में या पानी में डाल दीजिए तो हम देखते हैं पानी में वेव इस प्रकार से ट्रेवल करती हैं, ठीक है, तो उसमें भी एनर्जी होती है। तो यानी लाइट किस फॉर्म में ट्रेवल कर सकती है, मतलब एनर्जी किस फॉर्म में चल सकती है, एनर्जी वेव के फॉर्म में चल सकती है। और लाइट भी एनर्जी के पैकेट्स हैं या एनर्जी है, तो ये देखा गया कि हो सकता है लाइट भी वेव के फॉर्म में चलती हो, हो सकता है। दूसरा एनर्जी ट्रांसफ़र करने का तरीका क्या होता है जो जनरली है, फेंक के ईंटा मार दे आप, ईंटा मार दे आप मतलब क्या होता, ईंटा ले आप, ईंटा में क्या है, मास, और ऐसे तेज से फेंकब क्या देंगे, वेलोसिटी, और half M V square energy हो जाएगी। ये वो लोग कहते थे जिनको एनर्जी के बारे में नहीं मालूम था, ये मालूम था ईंटा फेंकब तो चोट लगी, चोट लगी मतलब एनर्जी ट्रांसफ़र हुई, तो यानी कि एनर्जी के चलने का एक तरीका ये भी हो सकता है, एक जैसे एरो चलता है वैसे एनर्जी चल सकती है, ठीक है। तो न्यूटन ने यही दिमाग लगाया कि एनर्जी ट्रांसफ़र करने का तरीका क्या है, एक एरो टाइप में चलती है, रे टाइप में चलती है, इसीलिए इसको क्या कहा गया, Ray Optics. ये अपने अपने सोचने का तरीका होता है, ठीक। तरीका ये होता है, अगर इसके बारे में डिस्क्रिप्शन आपसे पूछा जाए और आपको इधर दिखा दिया जाए तो आप इसके हिसाब से इसको डिस्क्राइब करेंगे, और इधर दिखा दिया जाए तो इसके हिसाब से करेंगे, इधर दिखा दिया जाए तो इसके हिसाब से करेंगे, और अगर मैं कहूँ इसके शेप के बारे में लिखिए तो आप ये लिखेंगे, ये ये लिखेंगे, ये इसके बारे में लिखेंगे, ऐसा लिखेंगे जैसा दिख रहा है। लेकिन एक्चुअली क्या तीनों गलत हैं? तीनों गलत नहीं है, तीनों का नज़रिया अलग अलग है। तो किसी ने उसको रे मान के सोचा कि एनर्जी जैसे रे की तरह जाती है, एरो की तरह जाती है, वैसे एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। किसी ने वेव की तरह सोचा। तो सबसे पहले न्यूटन साहब ने सोचा। न्यूटन का कहना था कि जो लाइट है ना, वो छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट्स हैं जिन्हें कार्पसल्स कहा गया। अब वो अपने आरवीसी और डब्ल्यूबीसी पढ़ा होगा तो सी क्या होता है, कार्पसल्स होता है ना, कॉर्पसल्स कहते हैं ना, जो भी इंग्लिश में कहते हैं, ऐसे कहते हैं ना कुछ। तो उन्होंने कहा लाइट छोटे छोटे पार्टिकल्स के रूप में चलती है और उसको देख करके उन्होंने रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन किया। उनका मतलब था कि ऐसे लाइट जाती है, कहीं हिट होती है, तो जैसे कैरम में होता है कि गोटी हिट हुई और वो अपने आप में डायरेक्शन चेंज कर लेती है, वैसे लाइट हिट होकर के अपने आप रिफ्लेक्ट हो जाती है, अपने आप ट्रांसफ़र किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में रिफ्लेक्शन भी हो जाता है। ये न्यूटन ने बताया था।
बहुत ज़्यादा इसके अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि इसको आपको ज़्यादा पढ़ना नहीं है। लेकिन न्यूटन की कही गई बात को <clears throat> कोई चैलेंज करे, ये फिलहाल उस समय किसी में दम नहीं थी। आपने लाप्लास करेक्शन पढ़ा होगा, न्यूटन ने इलेवेंथ पढ़ाया गया होगा। न्यूटन ने कहा था कि साउंड में जब साउंड किसी गैसेस मीडियम में चलती है तो टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। सौ साल बाद लाप्लास साहब बता पाए कि न्यूटन ने गलती क्या की थी, सौ साल बाद। तो न्यूटन ने जो लाइट का नेचर बताया था ना, ये नेचर सही था, रिफ्लेक्शन दिखता है आपको ना, रिफ्लेक्शन दिखता है आपको, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो न्यूटन साहब नहीं बता पाए, छोड़िए। <clears throat> तो न्यूटन साहब को चैलेंज बाई चांस की बात है कि न्यूटन ने जब लाइट का नेचर बताया उसी समय एक दूसरे साइंटिस्ट थे, लेकिन थोड़ा दूर एरिया में थे, इनकी एरिया में होते तो शायद चुपचाप बर्दाश्त कर लेते, अगर बोलेंगे तो और पता चला कि तो दौड़ा लिया, जैसे आजकल हो रहा है, कुछ भी बोलो तो दूसरी पार्टी दौड़ा लेती है, <laughs> हो रहा ना, ज़रा सा बोल के देखो पता नहीं कैसे जान जाती है, दौड़ा लिया, और उसको जो भी कहते हैं। लेकिन उसमें एक हाइगेंस साहब थे, हाइगेंस साहब ने कहा लाइट वेव के फॉर्म में चलती है। हाइगेंस ने क्या कहा? लाइट वेव के फॉर्म में चलती है। अब कुछ प्रूफ दिए उन्होंने। हाइगेंस ने कहा, कैसे समझाया उन्होंने? हाइगेंस का ठीक है जरा वेव के फॉर्म में समझाने की बात करते हैं। उन्होंने कहा देखिए अगर एक आप टार्च लीजिए, टार्च नहीं कहा होगा उन्होंने, कुछ और कहा होगा, और वहां से लाइट डालिए किसी पर्दे पे तो लाइट वहां पर रोशनी दिखाई पड़ेगी ना। एक और टार्च लीजिए और रोशनी डालिए तो लाइट ज़्यादा हो जाएगी, कम हो जाएगी। हाइगेंस ने देखा कि पर्दे पर कहीं कहीं तो लाइट ज़्यादा हो जाएगी, कहीं कहीं जीरो हो जाएगी, वहाँ अंधेरा हो जाएगा। हो सकता है ऐसा। हाइगेंस ने ऐसा किया मैथमेटिकली, <clears throat> मैथमेटिकल प्रूफ करके बताया कि ऐसा होता है। और हाइगेंस के स्टूडेंट थे यंग साहब, उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके दिखा दिया कि अगर लाइट अलग अलग पोजीशन पे गिरेगी तो एक जगह पे अंधेरा भी हो सकता है और एक जगह पे दोनों टार्चेस भी जितना रोशनी होती है उसे ज़्यादा रोशनी हो सकती है। ये फिलहाल ये जो पार्टिकल नेचर था या जो Ray Optics थी ये प्रूफ नहीं कर पाई, इसीलिए न्यूटन के लॉ को क्या कर दिया गया, मना कर दिया गया कि न्यूटन का कॉर्पस्कुलर थ्योरी फेल है। फेल नहीं है, रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन किया, रिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन किया, लेकिन उनके एक्सप्लेनेशन का तरीका अलग था। वो कहते थे कि जब रिफ्लेक्शन होता है ना तो लाइट रिफ्लेक्शन में क्या होती है, लाइट सरफेस पे गिरती है और उसी मीडियम में लौट जाती है, ठीक है। तो उनका तरीका था कि जब लाइट आएगी तो ये जो आपका स्फेरिकल सरफेस है ना, स्फेरिकल कह रहे हैं, वो लाइट जो सरफेस है, ग्लास है, वो उसको रिपेल करेगा और रिपेल करके वो रिबाउंस हो जाएगा और रिफ्रैक्शन में उसको अट्रैक्ट करेगा। तो उनके जो प्रूफ थे वो थोड़ा इलॉजिकल थे, अदरवाइज उन्होंने काफ़ी प्रूफ किए, आपने शायद सुना भी होगा। उन्होंने क्या किया, तीन कार्डबोर्ड लिए और तीन कार्डबोर्ड में एक पिन होल किया और ऐसे लाइट डाली तो लाइट आर पार निकल गई, और ज़रा सा उसको डिस्टर्ब कर देंगे तो लाइट बाहर नहीं निकलेगी। अगर वेव के फॉर्म में चलेगा तो लाइट निकल जानी चाहिए, घूम फिर के निकल जाएगी। तो न्यूटन ने क्या कहा था कि लाइट रे के फॉर्म में चलती है। तो हम फिलहाल Ray Optics के बारे में बात करने जा रहे हैं।
फिर वेव में क्या आएगा बात की बात है। Ray Optics में सबसे पहली चीज़ जो आपको बताई जाएगी वो रिफ्लेक्शन है। <clears throat> रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। तो सबसे पहली बात हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन, जो कि आप फिलहाल तो प्लेन सरफेस में आपने पढ़ा है, ठीक है, प्लेन सरफेस का नहीं पढ़ना है आपको, आपको पढ़ना है स्फेरिकल सरफेस का, spherical mirror का पढ़ना है। लेकिन थोड़ी कहानी देख लेते हैं। रिफ्लेक्शन में आपने क्या देखा कि कोई भी अगर एक प्लेन सरफेस हो और उस पर लाइट गिरती है तो इस लाइट को हम क्या कहते हैं? इंसिडेंट रे, आपतित किरण। जिस पॉइंट पे गिरती है उसको क्या कहते हैं? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, आपतन बिंदु। और ये क्या होता है? नॉर्मल, अभिलंब, और ये उसी एंगल पे वापस लौट जाती है। ये एंगल ऑफ इंसिडेंट होता है, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, ये हमने पढ़ा है, ठीक है। अच्छा ये बताइए, अब ऐसे ही मैंने पूछ लिया, हम जब किताब पढ़ते हैं तो बुक में लाइट पड़ी होगी, लाइट रिफ्लेक्ट हुई होगी, रिफ्लेक्ट होके हमारी आंख में पड़ी होगी, इसलिए हमको यहाँ दिख रहा है ना। अच्छा, जब हम शीशे के सामने खड़े होते हैं और आप अंधेरे में खड़े हो जाओ, तो आप और शीशे के सामने खड़े हो, आप अंधेरे में हो, शीशा सामने है, तो आप दिख, अपने आप को देख सकते हो शीशे में। क्यों? क्योंकि लाइट का कंसेप्ट क्या है? लाइट आपके चेहरे पे गिरे, वहाँ से रिफ्लेक्शन हो, शीशे पे गिरे, वहाँ से रिफ्लेक्शन हो और आपकी आंख पे गिरे, तब आपको आप दिखेंगे, है ना। यही रिफ्लेक्शन इस पेज पे हो रहा है ना, तो पेज पे हम अपने आप को क्यों नहीं देख लेते? ऐसे देखें हमारा मुंह दिखाई पड़ जाए। रिफ्लेक्शन हो रहा है, हो रहा है ना। अरे तो हल्का दिखाई पड़े, जैसे कभी शीशे में देखा होगा वो जो ट्रांसपेरेंट टाइप के होते हैं, या आप, अ, वो स्टील का कोई बर्तन है तो उसमें अपने आप को देख लेते हैं ना, तो हल्का फुल्का दिखाई पड़े, ऐसे ऐसे देखें तो थोड़ा बहुत दिखाई पड़े, क्यों नहीं दिखता आपको?
तो मटेरियल पे डिपेंड करता है।
रिफ्लेक्शन हो रहा है, इमेज, एक मिनट, इमेज रिफ्लेक्शन बनती है ना, पेपर से रिफ्लेक्शन हो रहा है, तो जब रिफ्लेक्शन हो रहा है तो इमेज बननी चाहिए कि नहीं बननी चाहिए हमारी? सुनिए ध्यान से, रिफ्लेक्शन दो तरीके का होता है, जिस एंगल पर लाइट गिरी उसी एंगल पर रिफ्लेक्ट हो गई, उसको रेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन, Hindi में भी ऐसे कुछ कहते हैं। यहाँ पर इमेज बनती है, यहाँ पर इमेज बनती है, लेकिन आप बुक जब पढ़ते हो तो अगर अलग-अलग एंगल पे देखोगे तभी आपको शब्द दिखाई पड़ेगा। बोले हम तो ऐसे देखेंगे ऐसे, अरे उल्टा वहाँ नहीं दिखेगा क्योंकि लाइट वहाँ तक ऐसे घूम के पहुँच नहीं पाएगी। नहीं अब ये है <laughs> कहो कहें हम सब हम ऐसे देख रहे हैं, किताब ऊपर रख दिया मैं नीचे देखेंगे, कहाँ दिखाई पड़ रहा है? तो अलग अलग एंगल दिखता है ना आपको। इसका मतलब लाइट जो इंसिडेंट हुई है वो अलग अलग एंगल पे रिफ्लेक्ट हो जाती है, इसको इरेगुलर या डिफ्यूज रिफ्लेक्शन कहते हैं। अब हिंदी में शब्द बिल्कुल एग्जैक्ट हमको नहीं याद है, ठीक है। तो ऐसे में इमेज नहीं बनता है, क्योंकि बुक में डिफ्यूज रिफ्लेक्शन होता है इसलिए हमको अपनी इमेज इसमें नहीं दिखाई पड़ती है, ठीक है। जहां पर थोड़ा बहुत रेगुलर रिफ्लेक्शन है वहां इमेज दिखाई पड़ती है। कभी कार के शीशे के सामने खड़े हो जाइए तो आप अपने आप को हल्का फुल्का दे, भले वो ट्रांसपेरेंट है लेकिन लाइट अगर रिफ्लेक्ट होके आती है तो, अब इसका मतलब हम, हमें कोई ऑब्जेक्ट कब दिखता है, जब लाइट उस पर गिरती है, रिफ्लेक्ट होके हमारी आंख पे गिरती है, तब हमको दिखती है। अब जाने किसी को आप घूर घूर देख रहे हैं और मना करे आपको, कमीने कहीं के, कुत्ते कहीं के, तो आप सिंपल कह दीजिए देखिए ऐसा है, according to reflection rule, because light is incident, light is incidenting on your face and after reflection it coming to my eyes, that's why I can see. I cannot see, I am not seeing to you, your face is reflecting the light. ये अच्छी बात है ना, साइंटिफिक फैक्ट तो यही है ना, लेकिन इसके बाद पब्लिक समझ में आए तो है। नहीं, पब-, <laughs> नहीं, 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 पब्लिक अगर पब्लिक ना समझ पाए तो फिर क्या होगा। तो अब ये ध्यान रखिएगा कि भाई कहने सर ने पढ़ाया, बोले आपने पढ़ाया तो हमने वही वहाँ पढ़ाया, लोगों ने मारा, तो ये आप जानिएगा क्या होता है, मतलब साइंस के हिसाब से समाज को भी देख के करिएगा, ठीक है। तो आपके यहाँ रिफ्लेक्शन spherical mirror से है, तो हम स्टार्ट करने जाते हैं spherical mirror से। Spherical mirror, spherical mirror Hindi वाले वर्ड में आप देखते रहिएगा, है ना, गोलीय मिरर, दर्पण, ठीक है। Spherical mirror कैसे होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। आप एक खोखला गोला ले लीजिए, एक खोखला हो कांच का, और उसको आप इस प्रकार से कट कर लीजिए, ऐसे बीच से इसको काट दीजिए, ऐसे इसको काट दिया, ये बन गया spherical mirror. अभी कहाँ बना? अब देखिए इसमें अगर आप अंदर का पार्ट, इसको बाहर का पार्ट पॉलिश्ड कर दीजिए, पॉलिश मतलब लाइट आर पार नहीं जा सकती, तो ये एक मिरर बन गया। और एक में इसके अंदर का पार्ट पॉलिश कर दीजिए तो दूसरे टाइप का मिरर बन गया, ठीक है। यानी इसमें जो ऊपर का पार्ट है वो रिफ्लेक्ट करेगा, इसमें अंदर का पार्ट चिकना है वो रिफ्लेक्ट करेगा। तो इस मिरर का नाम क्या है? convex mirror. उसका नाम क्या है? concave mirror. इसको कहते हैं concave mirror और इसको कहते हैं convex mirror. उत्तल दर्पण, ये उत्तल अवतल दर्पण है, ये उत्तल दर्पण है, दर्पण ही कहेंगे उसको फिलहाल, ठीक है। समझ में आ गया? तो इसमें लिख लेंगे ना कि इसकी डेफिनेशन क्या होगी, कि इसमें जो है जो बल्जिंग पार्ट होता है इसका वो पॉलिश्ड होता है, ठीक है, इन, इनर पार्ट इसका रिफ्लेक्ट करता है और इसका इनर पार्ट पॉलिश्ड होता है, और जो बल्जिंग आउटर सरफेस होता है वो रिफ्लेक्शन करता है, ठीक है। अब इसको दे करके कुछ डेफिनेशन बनाई गई हैं। नंबर वन लिखिए पोल, पोल, इसको Hindi में ध्रुव कहते हैं, पोल। इसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होता है उसके मिड पॉइंट को पोल कहते हैं। तो लिखिए the mid point of the reflecting surface is known as pole. Definition लिखते जाइए, डायग्राम बनता जाएगा। The mid point या सेंट्रल पॉइंट जो भी आप कहें, the mid point of the reflecting surface, the mid point of the reflecting surface of the mirror is known as pole, ध्रुव कहते हैं उसको, ठीक है। नेक्स्ट है centre of curvature. Centre of curvature, ये मिरर आपने कहाँ से काट, काटा है इसको? किसी मिरर, किसी स्फीयर से काटा होगा ना, तो जिस स्फीयर से काटा है उसके सेंटर को सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। यानी किसी मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर उस स्फीयर का सेंटर होता है जिसका वो पार्ट होता है। तो लिखिए the centre of curvature या centre of sphere, centre of sphere, नहीं क्या बोल दिया हमने, सेंटर ऑफ कर्वेचर करिए ना, centre of curvature is the centre of the sphere, the centre of curvature is the centre of the sphere of which the mirror is the part. The centre of curvature is the centre of the sphere of which the mirror is the part. दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं। The centre of the लिखा, the radius, the centre of the curvature is the centre of the sphere of which the mirror is the part. यानी यहाँ पर ये आपका सेंटर हो गया जाकर के। अब बाई चांस हमने एक ही बनाया था इसलिए एक दिख रहा है, आप अलग-अलग बनाएंगे, अलग-अलग दिखाएंगे। नेक्स्ट लिखिए radius of curvature, radius of curvature, radius of curvature, जहां पर सेंटर लिखा है उसको रेडियस कर दीजिए कि भाई ये जिस स्फीयर का पार्ट होता है उसके रेडियस को हम रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। तो लिखिए the radius of curvature, the radius of curvature is the radius of the sphere, the radius of curvature is the radius of the sphere of which mirror is the part. यानी ये मिरर जो है जिस गोले का पार्ट होता है उसके रेडियस को हम रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। यहाँ पर आप नाम दे दीजिएगा इसे सी, हमने बाई चांस सेम मान लिया है तो आप लिखेंगे C P is the radius. हम बाई चांस एक जगह बना रहे हैं, आप अलग बनाइएगा। C P is the radius, C P is the radius, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए एक्सिस, एक्सिस या प्रिंसिपल एक्सिस, एक्सिस लिखिए या प्रिंसिपल एक्सिस लिखिए।
एक्सिस या प्रिंसिपल एक्सिस, आप प्रिंसिपल लिखिए, प्रिंसिपल एक्सिस यानी पोल और सेंटर को मिलाने वाली लाइन प्रिंसिपल एक्सिस कहलाती है। अब आप कहेंगे अजीब है, अभी डेफिनेशन आपने रेडियस बताया था। देखो ये आपका, ये कौन सा मिरर है, ये concave mirror है, उत-, अवतल दर्पण है, हैं, और ये पोल है, हम्म, ये सेंटर है। अभी हम पोल और सेंटर को मिला रहे थे, उसको रेडियस ऑफ कर्वेचर कह रहे थे। अभी पोल और सेंटर को मिला रहे हैं और कह रहे हैं प्रिंसिपल एक्सिस, दोनों में अंतर क्या है? वो लाइन सेगमेंट था, पी से सी की दूरी, ये लाइन है जो आर पार इससे निकल गई है, ठीक है, इसको कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। तो लिखिए द लाइन ज्वाइनिंग द,
सर ये इमेजिनरी होता है या होता है रियल?
अब यार हर चीज़ इमेजिनरी है, यहाँ पर सेंटर कहाँ दिखेगा आपको? एक सर्कल बनाओगे उसका सेंटर ऐसे दिखेगा, मैं सेंटर हूँ, ऐसे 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 आँख कर रहा है, ये होता है, माना जाता है एक सेंटर से लाइन जा, जा रही होगी, प्रिंसिपल एक्सिस होगी। The line joining the pole to the centre of curvature is known as principal axis. मतलब इमेजिनरी का मतलब कोई इमेजिन नहीं कर सकते, इसको ड्रॉ कर सकते हैं आप, इसको ड्रॉ किया जा सकता है, ठीक है, इसके पैरेलल लाइट भेजी जा सकती है, तो ये रियल है, वो अलग की बात है, ऐसे कहीं डंडी ऐसा नहीं दिखेगा कि आपने देख लिया वो एक तार बंधा हुआ है, ठीक है। अब इसका होता है, अच्छा ये कॉन्वेक्स का भी बना लीजिएगा। नेक्स्ट लिखिए aperture, aperture, A P E R T U R E, aperture को Hindi में क्या कहा गया है? वक्रता ने दिया होगा, वक्रता शायद कहते हैं। लाइए इधर लाओ, इधर लाओ, इधर लाइए, तुम तो देखने जुटे हो। दिया होगा एपर्चर, दिया नहीं शायद वक्रता कहते हैं इसको, बता देंगे हम। देखो एपर्चर क्या होता है, कहते नहीं कि इसका एपर्चर ज़्यादा है एपर्चर कम है। जैसे ये मान लिया आप मिरर है, ठीक है, अब ये मिरर है और आपने इसको कम कर दिया तो लाइट कम जाएगी ना इसके अंदर, और ऐसे कर दिया तो लाइट ज़्यादा जाएगी। तो इसको, ये जो इसकी बाउंड्री है इसको पेरीफेरी कहा जाता है, इसकी जो बाउंड्री है उसको हम पेरीफेरी कहते हैं। तो इसका जो डायमीटर होता है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो मिलाएँगे ये वाली लाइन, ये इसका एपर्चर कहलाएगा। इसको नाम दे देंगे ए बी, ये एपर्चर है, ठीक है। तो लिखिए एपर्चर, तो बता देंगे Hindi में क्या होता है। लिखिए the diameter of periphery, the diameter of periphery, ऐसा बनाओ कि उसका जो कर्व और लाइन अलग-अलग हो जाए, जैसी दिख रही है। The diameter of periphery of the mirror is called aperture of the mirror.
Extremity भी तो
हाँ, एक्सट्रीमिटीज भी कह सकते हैं, एंड पॉइंट्स को एक्सट्रीमिटी भी कहा जा सकता है। The diameter of the periphery of the mirror is called aperture of the mirror. लिख दो here A B is the aperture, इसको एपर्चर कहते हैं।
ये बहुत डेफिनेशन है, नहीं थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। अब लिखिए PrincipalFocus, मुख्य फोकस, PrincipalFocus. अब देखो चूंकि ये दोनों मिरर के अलग-अलग गुण हैं तो फोकस अलग-अलग होगा। आप डेफिनेशन दोनों के अलग-अलग लिख सकते हैं या आप दोनों को मिक्स करके लिख सकते हैं। देखिए PrincipalFocus क्या होता है। PrincipalFocus, इसमें एक ही फोकस होता है इसलिए PrincipalFocus होगा। लेंस में दो फोकस होते हैं इसलिए उसके अलग-अलग नाम दिए गए हैं। देखिए ध्यान से, हमने पहले लिया कान, नाम नहीं बताएंगे, आप बताएंगे। ये मिरर कौन सा है? कॉनकेव, अवतल, अवतल दर्पण, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, ये PrincipalAxis है, ठीक है, ये PrincipalAxis है, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये आपका पोल है, ठीक है। यहाँ पर क्या देखा गया, लाइट को PrincipalAxis के पैरेलल गिराया गया। ये हमने एक्सपेरिमेंट किया। जितना भी आप लाइट में पढ़ रहे हैं ना, अगर आप कहेंगे वाई तो कहेंगे आप एक्सपेरिमेंट कर लीजिएगा, बिकॉज एक्सपेरिमेंटली हमने देखा और वो सामने वाले को बता दिया कि ये भाई ऐसा इसमें लाइट दिखती है। क्योंकि हम जो भी फिजिक्स में पढ़ते हैं हम कुछ नहीं करते हैं, नेचर में वो होता है, केवल हम उसको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। वो भी एक्सप्लेन वैसे करते हैं जैसा हम देखते हैं। हमने Ray Optics देखी, हमने लाइट को देखा कि सीधी रेखा में जाती है जैसे तीर जाता है, तो हमने Ray Optics मान लिया। हाइगेंस साहब ने वेव के फॉर्म में देखा, उन्होंने वेव को एक्सप्लेन कर दिया। तो इसका मतलब लाइट रे के फॉर्म में चलती है या वेव के फॉर्म में चलती है? दोनों फॉर्म में चलती है। किसी ने पार्टिकल देख लिया तो जिसने जो देखा वैसा उसने बताया, ठीक है। ये PrincipalAxis के पैरेलल हमने लाइट डाली तो देखा आफ्टर रिफ्लेक्शन ये लाइट PrincipalAxis के किसी एक पॉइंट से निकल रही है कि जबरदस्ती निकाल रहे हो आप, ये यहां से होकर के जाती हैं, ठीक है। तो इसको हमने कहा PrincipalFocus. क्या डेफिनेशन आप कहेंगे in the concave, in the concave mirror? तो लिखिए PrincipalFocus में पहले लिखिए in the concave mirror, in the दो पैराग्राफ में लिखेंगे, in the concave mirror the light rays, the light rays incident, the light rays incident parallel to the principal axis, incident parallel to the principal axis, parallel to the principal axis after reflection from the mirror, after reflection from the mirror After reflection from the mirror they passes through a point on the principal axis. <coughs> They passes through a point on the principal axis, या दे एक्चुअली पास लिख दीजिएगा, वास्तव में पास हो रही है। They passes through a point on the principal axis called principal focus, called principal focus, ठीक है। और इस पॉइंट की जो डिस्टेंस है पोल से उसको कहेंगे हम प्रिंसिपल फोकल लेंथ। तो वो भी बढ़ा लीजिए इसी में, the distance of this point, the distance of this point from the pole is known as principal focal length. The distance of this point from the pole is known as principal focal length, या केवल फोकल लेंथ भी आप कह सकते हैं। इसको प्रिंसिपल ना भी लगाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक ही प्रिंसिपल है, एक ही आदमी है वहाँ पर, वो का प्रिंसिपल कहो। अब देखो ध्यान से, ये तो कॉनकेव की बात कर रहे हैं, अब जरा कॉन्वेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये convex mirror है, इसका इंटीरियर पा-, इंटरनल पोर्शन पॉलिश्ड है, यानी इसे ओपेक कर दिया गया है, लाइट नहीं पार हो सकती है। और यहाँ ये आपका, ये आपका पोल है, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइट गिरी, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइट गिरी। तो सिंपल सी बात है, रिफ्लेक्शन होके उधर तो जा नहीं सकती, सिंपल सी बात है, उधर जा ही नहीं सकती है, क्योंकि उधर का पार्ट क्या है, पॉलिश्ड है, तो वो ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाती है दूर, ऐसे रिफ्लेक्ट होके चली जाती है। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा, अगर आप इधर बैठे हुए हैं तो क्या ऐसे आप देख सकते हैं टेढ़ा? क्यों नहीं देख सकते? अगर ऐसे देख लेते ना तो सब कुछ देख लेते। घर में किसी को देखना ऐसे ऐसे चले गए सड़क पे, ऐसे भाई ऐसे देखा, ऐसे जीने से उतरे, ऐसे गेट के बाहर निकले, हैं क्या कर रही हो, हैं सवाल नहीं लगा रही हो, ले बता रही हूँ पढ़ी रही नहीं, तो पता चला कि गड़बड़ हो जाएगा। तो भगवान ने ये नेचर नहीं दिया, सीधे देखो बस, ठीक है। अच्छा, भगवान ने आदमी को तो नेचर दिया नहीं, तो सबसे नालायक कौम जो है वो इंसान ही है, नहीं तो जानवर तो भैंस को शायद दिया है, वो दो आंखों से दो डायरेक्शन देख सकती है, ऐसा मतलब डिस्कवरी में बताया गया है। तो हम, हम लोगों को भैंस जैसी प्रॉपर्टी भी नहीं दी है, इंसान तो ही है। तो देखो यहाँ बैठा व्यक्ति उसको क्या लगेगा, उसको लगेगा लाइट यहाँ से निकल रही है, ऐसा लगेगा ना, उसको लगेगा लाइट यहाँ से निकल रही है। तो ये जो पॉइंट होता है इसी को कहते हैं फोकस। क्या डेफिनेशन आप देंगे कि after reflection it appears to coming from, emerging from a point from the principal axis. नहीं लगेगा, सभी लाइट्स को लगेगा इस पॉइंट से निकल रही हैं। तो लिखिएगा, पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, in convex mirror, in convex mirror, In convex mirror the light rays, the light rays incident parallel to the principal axis, parallel to the principal axis, parallel to the principal axis after reflection from the mirror, <clears throat> after reflection from the mirror, after reflection from the mirror, it appears to cro-, it appears to come from a point on the principal axis. It appears to come from a point on principal axis. It appears to come from a point on principal axis called principal focus. Called principal focus. And the distance of this point from pole is called principal focal length. And the distance of this point from the pole is called <clears throat> principal focal length या ओनली फोकल लेंथ आप कह सकते हैं, ठीक है। तो फोकल लेंथ की डेफिनेशन भी हमने इसी साथ में बता दी है। अब देखिए, अगर दोनों को मर्ज करके आप लिखना चाहते, भाई हमने तो अलग अलग लिखवा दिया, दोनों को मर्ज कर दीजिए तो क्या लिखेंगे? तो देखिए आप लिखेंगे, चूँकि मिरर की बात कर रहे हैं ना, आप ना कॉन्वेक्स की बात कर रहे हैं ना कॉनकेव की, दोनों को एक साथ लिख रहे हैं, तो आप लिखेंगे the light ray incident parallel to the principal axis after reflection they actually pass, passes through a point और appears to come from this point, दोनों को एक साथ कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए फोकल प्लेन, फोकस तल, फोकल प्लेन, फोकल प्लेन। देखिए अगर आप एक प्लेन ले लीजिए पर्दा टाइप का ऐसे, ठीक है, और आप ऐसे इसको रख दीजिए प्रिंसिपल एक्सिस की परपेंडिकुलर फोकस पे ऐसे, तो इसको हम कहते हैं फोकल प्लेन। कह सकते हैं ऐसा कुछ प्लेन होगा। अब प्लेन होगा मतलब वो दिख तो आपको ये रहा है ना, केवल प्लेन ऐसा है लेकिन आपको दिख ऐसे रहा है ये वाला प्लेन, ठीक है। तो प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर एक ऐसा प्लेन रखा जाए जो फोकस से होकर ऐसे पास हो, इसको हम क्या कहेंगे, फोकल प्लेन या फोकल तल कहते हैं। तो लिखिएगा the plane, the plane perpendicular, the plane perpendicular to the principal axis, <clears throat> the plane perpendicular to the principal axis and passing through the principal focus, and passing through the principal focus is called Focal plane. तो तू तो डायग्राम हमारी तरह गंदा बना रही हो। अरे हम गंदा बनाते हैं मतलब समझाने के लिए, समझाने के लिए नहीं, मतलब वो बनी बनता ही है। आप लोग साफ साफ करिए। इज कॉल्ड फोकल प्लेन, ठीक है। देखिए <clears throat> जब हम इसमें डिस्टेंस मेजर करेंगे तो डिस्टेंस कहाँ से मेजर की जाती है? पोल से, ठीक है। तो डिस्टेंस का साइन होता है अपने हिसाब से, तो हम कैसे साइन कंसीडर करेंगे उसको समझ लीजिएगा, ठीक है। जो हम बताने जा रहे हैं एक्चुअली में हम गलत बता रहे हैं, बुक में ऐसे ही लिखा हुआ है इसलिए हम बता रहे हैं, लेकिन एक्चुअली क्या होता है इसके बाद में बताएंगे। देखिए हम इसको कोऑर्डिनेट एक्सिस के हिसाब से डिस्टेंस मेजर करेंगे। ये मेरा पोल है, ठीक है, तो इधर की जो डिस्टेंस मेजर होगी पोल से वो कैसी होंगी? पॉजिटिव। इधर की ओर की डिस्टेंस क्या होंगी? निगेटिव। ऊपर की ओर की डिस्टेंस, अब आपको लगेगा ऊपर की डिस्टेंस, ये कौन सी डिस्टेंस होती है? कोई बॉडी आप रखेंगे तो हाइट ऑफ द बॉडी लेनी पड़ेगी और नीचे की ओर को निगेटिव, ऐसा बुक में लिखा हुआ है और एक्चुअली में ऐसा सही नहीं है, एक्चुअल सही नहीं है ये, वैसे तो सही है। कारण देखिए ज़रा ध्यान से। जैसे आप कॉनकेव या कॉन्वेक्स लेंस मिरर लेते हैं, ले लिया आपने, ठीक है, और आपने कहा यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। अब ऑब्जेक्ट की दूरी कहाँ से लेनी है आपको? पोल से। ऑब्जेक्ट की दूरी को किससे इंडिकेट करते हैं? यू से। तो ऑब्जेक्ट को हमने यू लिख दिया, पॉजिटिव या निगेटिव। अब देखो पोल से इधर मेजर किया तो कैसा साइन होगा? निगेटिव होगा ना। अच्छा जरा ध्यान से समझिएगा, अगर हम ये मिरर ऐसे रख देते और पॉलिश अभी भी ऐसे ही करते तो क्या ये कॉन-, कॉनकेव नहीं है? अभी ये कॉनकेव नहीं है, कॉन्वेक्स है, कॉनकेव ही है ना, पहले वाला है वैसे ही है ना। अच्छा अब अगर हम इसमें ऑब्जेक्ट यहाँ पर रख दें ओ और ये पोल ले लें तो ये डिस्टेंस you होगी, पॉजिटिव या निगेटिव? तो गड़बड़ हो गया ना, यू को पॉजिटिव लें या निगेटिव लें, लफड़ा हो गया ना। इसका मतलब ये साइन हमेशा सही नहीं है, समझने की कोशिश करिएगा। पहली बात, इन्होंने इस साइन को क्या कहेंगे, इसको वीटो करने के लिए कि नहीं यही लेना है, उसके लिए उन्होंने कहा ऑब्जेक्ट इधर ही रखो, ऑब्जेक्ट इधर ही रखो। अब मजबूरी ये है कि कोई मिरर ऐसे लिए हम बैठे हैं, ऑब्जेक्ट उधर है, तो हम पहले कहें तुम इधर आओ, <laughs> हम ऐसे रखेंगे, नहीं हो सकता ना। सुनिए ध्यान से, डिस्टेंस मेजर का तरीका क्या होता है। डिस्टेंस कहाँ से लेनी है? पोल से लेनी है। अगर वो डिस्टेंस लाइट रे के चलने की डायरेक्शन में है, जिधर लाइट रे जा रही है उधर ही है तो पॉजिटिव, उसके अपोजिट आ रही है तो, समझ में आई बात, लाइट रे की डायरेक्शन में डिस्टेंस पॉजिटिव, उसके अपोजिट है तो। अब सिंपल सी बात है, यहां पर कोई अगर ऑब्जेक्ट रखा होगा तो लाइट ऐसे आएगी ना मिरर के पास, तो आप डिस्टेंस कहां से मेजर कर रहे हो?
पोल से कर रहे हो, जा किधर रहे हो? ऑब्जेक्ट की तरफ। तो आप लाइट के चलने के अगेंस्ट जा रहे हो या उसके डायरेक्शन में जा रहे हो? आगे। और उसके पहले वाले में क्या जा रहे थे आप? वहां भी अगेंस्ट जा रहे थे ना। इसके पहले का जो डायग्राम हमने बनाया था, ये जो ऐसे बनाया था हमने, वहां भी हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट रख रहे थे, वहां भी लाइट ऐसे जा रही थी, वहां भी आप उल्टा जा रहे थे ना। तो दोनों ही केसेस में आप लाइट के चलने के अगेंस्ट जा रहे थे, इसलिए दोनों डिस्टेंस कैसी होंगी? तो इसको तो याद रखिए ही आप, ऐसा नियम होता है, लेकिन याद ये रखेंगे कि हमको जो भी डिस्टेंस मेजर करनी, कहाँ से मेजर करनी है? पोल से। और जो डिस्टेंस लाइट के चलने की डायरेक्शन में होंगी उसको हम पॉजिटिव लेंगे और अपोजिट जाएंगे तो निगेटिव लेंगे। जैसे मान लिया हम फोकल लेंथ की बात करते हैं, ठीक है, फोकल लेंथ ऑफ, तो हम एक्चुअली में कॉनकेव बनाते हैं इसे, ये कॉनकेव की बात कर रहे हैं ना, ये concave mirror है ना। लाइट ऐसे जाएगी और ऐसे वापस आएगी ना, लाइट इधर आ रही है ना वापस, और आप भी इधर ही जा रहे हो लाइट की तरफ, तो फोकल लेंथ कैसी होगी इसकी? इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी। नहीं, इसकी फोकल लेंथ कैसी होगी हम बता नहीं रहे हैं, इसकी फोकल लेंथ कैसी होगी? इसकी पॉजिटिव होगी निगेटिव होगी? तो ये आपके लिए आज का होमवर्क है कि कॉन्वेक्स और कॉनकेव की मिरर फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है निगेटिव होती है। कल इसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे, पढ़ के आइएगा। Thank you.